यह तुम दोनों की लास्ट वर्निंग्स है कॉन खोल के सुन लो स्कूल के छोटे बच्चे नियो जो लाडम की तरह बताना पड़ेगा क्या है क्या है यो प्रेस करके निपैन सकते और तेरे जुत्ते कित गए एक जुत्ते निखरीद सकता और सुना कलियो वर्दी प्रेस होन समझ गे सोरी ममी जी सोरी ममी जी वरना लाद मार की नो कृते निकाल दूंगी मैडम जी बॉल राम राम कोन अबे तू घड़ से खाल ली सेके जे सबीरे सबीरे मूँ ठायाड़े चलाया मैडम जी मेरा नाम है मत्रो रोमेंटिक बाहों में लिपड जाओ ने पक्वास कर द ममी जी मैं इस आदमी का कौन पे जाओंगा कौन की नदिया बादूगा कौन की नदिया इस आदमी ने आपको बाहों में लिपने को कहा साब गुशा नहीं गुशा बिलकुल ने करने का साब ये मेरा तकिया कलाम है जो मेरे मूँ से बार बार निकल जाता है साब तो मेडम मैं ये बोल रहा था बाहों में लिपड जाओ मेरी नेनी शादी हुए है मेडम और मैं निमून मनाना जाता हूं तो फिर यहां मनाएगा अनिमून, घर जा, घर जा के मैं नहीं हो मैडम, बात ये नहीं है, बाहों में लिपड़ जाओ तो फिर के बात से, मैडम जी, मैं अनिमून पे गोवा जाना चाहता हूँ, बाहों में लिपड़ जाओ तो जा ना फिर, किसने रोका से बात यह है कि बाहों में लिपड़ जाओ मैं अपने अनिमून पर नहीं जा सकता है क्यों कोई डिफेक्ट यह कोई साइड इफेक्ट इफेक्ट वाले कोई बात नहीं है बात यह मेडम जी मेरी बीवी का नाम रस मलाई है अपनी बीवी का नाम या सकनने आया बड़ा आभी तू बोल क्यों मना कर रही है तेरी बीवी नहीं मेडम जी बाहों में लिपड़ जाओ तो फिर क्या प्रोब्लम है तेरी मेडम जी प्रोब्लम तो बहुत बड़ी है बाहों में लिपड़ जेओ वो मेरी पत्नी बच्चों वाली जिद पेड़ी है मेडम जी वो कहती है हानीमोन पे जानने से पहले आप मेरी एक पहली का उत्तर दो तो फिर दे दे ना उत्तर के दिकत से तनने प्रोब्लम है ना मेडम जी बाहों में लिपड़ जाओ मुझे उस पहली का उत्तर पता ही नहीं तुम अज ने बता के पहली से मैं बताऊं तनने उत्तर मैडम जी अगर आपने उत्तर दे दिया तो आपकी बड़ी मेरबनी होगी मेरा हनीमून मन जाएगा बाओं में लिपड़ जाओ तो मैडम जी यह रही आपके सामने पहली हरा चोर लाल मकान उसमें बैठा काला शेतान गर्मी में वो दिखता है शर्दी में गाय बोजाता है बताओ मैडम जी वो क्या है बाओं में लिपड़ जाओ मन ने था को नी बे रहा जे आपने बे रहा है तो आप ही दे दो इसकी पहली गा उत्तर बेचारेगा हनीमून मन जाए रहा हाँ भायो पलीश आंशर जल्दी देना मुझे अनिमून को लेट हो रहा है प्रिये दर्शकों हम ये वीडियो आपके मन रंजन के लिए बनाते हैं हमारा उदेश्य किसी की भावनाव को ठेस पहुचाना बिल्कुल की नहीं है और दर्शकों मैं जो शराबी का पिरदार आपके लिए निबा रहा हूं ये केवल मात्र मन रंजन के लिए है शराब पीना सेहत के लिए काफी हानिकार है शराब का सेवन ना करें हमारे वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा थैंक्यू नन्यवाद